एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपकी जो तैयारी है कंप्लीट हो चुकी होगी। GK, GS, current affairs, Hindi आपका एकदम तैयार हो चुका होगा। यह जो है आपका आखिरी वीडियो है। रिवीजन के तौर पर इस वीडियो को आप एक बार देख लीजिएगा। मई और जून के मोस्ट सेलेक्टेड जो current affairs के प्रश्न बन सकते थे उनको मैंने एक ही वीडियो में सम्मिलित करने की कोशिश की है। जाते जाते इस current affairs के वीडियो को ज़रूर आप देख लीजिएगा। यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। मोस्ट सेलेक्टेड मई और जून के जो इम्पोर्टेंट current affairs के प्रश्न हो सकते हैं उनको मैंने इस वीडियो में सम्मिलित किया हुआ है। एकदम टू द पॉइंट हम बात करेंगे, ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे, केवल current affairs और उनका हम आंसर देखते हुए चलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसको एक बार आप ज़रूर देख लीजिएगा। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है, लेकिन आप लगभग एक घंटे से ज़्यादा का नहीं होगा, फिर भी इसको आप एक बार देख लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। और गगन एडेड अप्रोच का उपयोग कर उतरने वाली पहली एशिया की एयरलाइन कौन बनी थी? तो यह थी आपकी और इंडिगो एयरलाइन जो है गगन एडेड अप्रोच का उपयोग कर उतरने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बनी थी। इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह जो गगन है यह अ, स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यह गगन जो है स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम है जो इसरो और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा मिलकर विकसित किया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा इस गगन नेविगेशन तकनीक का उपयोग कर उतरने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बन गई इंडिगो एयरलाइन, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह कहाँ पर उतरी थी? तो किशनगढ़ एयरपोर्ट पर यह उतरी थी। किशनगढ़ एयरपोर्ट आपको अजमेर में मिलेगा, यहीं पर यह उतरी थी। आत्मनिर्भर और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत के तहत जो है सौ परसेंट घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला बना था जम्मू कश्मीर का सांबा, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा हाल ही में दुनिया के पहले नैनो यूरिया तरल संयंत्र का जो उद्घाटन है कहाँ पर किया गया था, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो नैनो यूरिया जो तरल वाला है इसके संयंत्र का जो उद्घाटन है इसका किया गया था गुजरात के कलोल नामक जगह पर। यह जो कलोल नामक जगह है आपको गांधीनगर में मिलेगी तथा इस संयंत्र को बनाया गया है इफ्को के द्वारा, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो इसको आप याद कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तथा यह दुनिया का पहला नैनो यूरिया संयंत्र है जिसका उद्घाटन किया गया और कलोल नामक जगह पर जो कि गांधीनगर गुजरात में है, इफ्को के द्वारा इसको बनाया गया है। और कौन सा देश 2021-22 में भारत का शीर्ष भागीदार देश रहा था? तो अमेरिका जो है शीर्ष भागीदार देश था 2021-22 में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन भारत के मिशन कर्मयोगी को समर्थन देने के लिए सैंतालीस मिलियन मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दे रहा है? तो सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दे रहा है आपका वर्ल्ड बैंक, यानी कि ऑप्शन जो आपका है और यहाँ पे ए वाला है, बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्ल्ड बैंक जो है ना, यह आपके मिशन कर्मयोगी के लिए जो है और कितना ऋण दे रहा है, तो सैंतालीस मिलियन डॉलर का ऋण दे रहा है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। मिशन कर्मयोगी के तहत जो है आपकी ट्रेनिंग की जाती है आईएएस ऑफिसर की, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था हाल ही में विजय सांपला को, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, निम्न प्रधानमंत्री स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के छात्रों को मिलता है? तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के जो छात्र होते हैं इनको जो है प्रधानमंत्री स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम का जो लाभ है वह मिलता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा हाल ही में इस स्कीम को जो है अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। इसका जो कार्यकाल, इसका जो टाइम पीरियड है अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। इसी कारण से यह prime minister special scholarship scheme जो है न्यूज में थी तथा इस स्कीम का लाभ जो है जम्मू और कश्मीर, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के छात्रों को मिलता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का उद्घाटन जो है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो जम्मू कश्मीर के कठुआ में जो है उत्तर भारत के पहले औद्योगिक बायोटेक पार्क का जो है उद्घाटन किया गया, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, जम्मू कश्मीर के कठुआ में। और देश के पहले जीन बैंक कार्यक्रम को मंजूरी मंजूरी देने वाला राज्य आपका महाराष्ट्र था, इसके बारे में आपको याद रखना है। देश के पहले जीन बैंक कार्यक्रम को मंजूरी देने वाला राष्ट्र आ, मतलब देश, सॉरी यहाँ पे राज्य की बात हो रही है यहाँ पे, तो राज्य जो आपका है वह महाराष्ट्र है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में किस राज्य के द्वारा एम्प्लॉय किस मंत्रालय के द्वारा जो है एम्प्लॉयमेंट सर्वे रिपोर्ट प्रकाशित की गई? तो हाल ही में जो एम्प्लॉयमेंट सर्वे रिपोर्ट है यह इसका जो थर्ड क्वार्टरली यह था, तो तिमाही वाली तीसरी जो रिपोर्ट है यह प्रकाशित की गई थी किसके द्वारा? तो आप याद कर लीजिएगा। और लेबर और एम्प्लॉयमेंट जो मंत्रालय हमारा है, श्रम एवं रोजगार जो मंत्रालय है, इसी के द्वारा जो है एम्प्लॉयमेंट सर्वे रिपोर्ट को प्रकाशित किया गया था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। और इसके जो है मंत्री कौन है? तो भूपेंद्र यादव इसके मंत्री हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा भारत में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला सेक्टर कौन सा है? तो मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आपका भारत में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला सेक्टर है, एरिया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित कांस फिल्म फेस्टिवल 2022 में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को L oil D और अवार्ड दिया गया था, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले आप याद देखिएगा, यह जो अवार्ड है किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को दिया गया, तो ऑल द ब्रिक्स, इस डॉक्यूमेंट्री को जो है यह अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा यह जो कांस फिल्म फेस्टिवल है, यह किस देश का फिल्म फेस्टिवल है, तो यह फ्रांस का जो है फिल्म फेस्टिवल है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार 2022 किस राज्य को प्रदान किया गया था, तो झारखंड को जो है यह पुरस्कार दिया गया था, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा वर्ल्ड नो टोबैको डे आपका होता है 31 मई को, तथा इस वर्ष का इसका थीम क्या था, world no tobacco day day का, तो प्रोटेक्ट द इन्वायरमेंट इसका थीम था, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार 2022 दिया गया झारखंड को। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना का जहाज आईएनएस घड़ियाल चिकित्सा सुविधा लेकर किस देश गया हुआ था, तो श्रीलंका गया हुआ था आईएनएस घड़ियाल, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और इंडियन बिल्डिंग कांग्रेस के द्वारा हाल ही में किस संरचना को बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट अवार्ड प्रदान किया गया था, तो अटल टनल को, अटल सुरंग को जो है हाल ही में इंडियन बिल्डिंग कांग्रेस के द्वारा बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट अवार्ड दिया गया था, तो अटल टनल आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह मनाली लेह हाईवे पर आपको मिलेगी, रोहतांग में इसकी लोकेशन है, और जो है नौ दशमलव शून्य दो किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर जिसका नाम फ्रंटियर है किस देश का है, तो यह अमेरिका का है। इससे पहले जापान का सुपर कंप्यूटर था फुगाकू, यह दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर हुआ करता था फुगाकू, लेकिन इसकी जगह अब ले ली है अमेरिका के फ्रंटियर ने, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और यूनिसेफ द्वारा इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड 2000, मतलब इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड 2022 वाला किसे दिया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो यह जो पुरस्कार है यह दिया गया यूनिसेफ के द्वारा इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड, यह उमर निसार को दिया गया, आरजे ये हैं, तो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है, तो इन्हीं को जो है यह अवार्ड दिया गया था आरजे उमर निसार, इनके बारे में आपको याद रखना है। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यूयॉर्क में, इसके बारे में आप याद रखिएगा। और कैथरीन रसेल इसकी डायरेक्टर जनरल हैं यूनिसेफ की, इनके बारे में आपको याद रखना है, कैथरीन रसेल। अगला प्रश्न है, गार्बेज फ्री सिटीज के लिए national behaviour change communication framework किस मिशन कार्यक्रम के तहत शुरू किया गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है प्रश्न आपका। तो गार्बेज फ्री सिटीज़ के लिए national behaviour change communication framework जो है स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत इन स्टार्ट किया गया है? इसके बारे में आपको याद रखना है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत जो है इसको स्टार्ट किया गया है। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, स्वच्छ भारत मिशन आपका एक शहरी है और एक ग्रामीण है। तो शहरी का क्रियान्वयन कौन सा मंत्रालय करता है? तो आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन शहरी का क्रियान्वयन किया जाता है। वहीं स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का जो क्रियान्वयन है वो करता है जल शक्ति मंत्रालय। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में किस उच्च न्यायालय ने कहा कि माँ प्रकृति एक कानूनी इकाई के साथ एक जीवित प्राणी भी हैं? तो यह कहा गया था मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारतीय नौसेना का जहाज आईएनएस गोमती जो है हाल ही में सेवा मुक्त हो गया है। तो आईएनएस गोमती के लिए कहाँ पर ओपन एयर संग्रहालय बनाया जा रहा है? तो यह जो म्यूजियम में बनाया जा रहा है लखनऊ में, तथा लखनऊ में ही आपका यह आईएनएस गोमती सेवा मुक्त होने के बाद रहेगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और नेचीफू सुरंग किस राज्य में है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो नेचीफू सुरंग आपको मिलेगी अरुणाचल प्रदेश में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए है बिल्कुल सही है। इसके बारे में आपको याद रखना है। बीआरओ के द्वारा जो है इसको बनाया गया है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको बनाया गया है। बीआरओ जो है डिफेंस मिनिस्ट्री यानी कि रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अविन्या इलेक्ट्रिक वाहन का संबंध निम्न में से किससे है? तो टाटा मोटर्स का यह है अविन्या, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। टाटा मोटर्स का जो आपका इलेक्ट्रिक वाहन की जो आपकी अवधारणा है उसका नाम है अविन्या। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो अविन्या इलेक्ट्रिक वाहन अवधारणा का जो संबंध है टाटा मोटर्स से है। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ सत्तर साल के राजनयिक संबंध पूरे किए हैं? तो जापान के साथ भारत ने सत्तर साल के राजनयिक संबंध हाल ही में पूरे किए थे। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। जापान के एक <clears throat> जापान के जो पूर्व पीएम थे शिंजो आबे, इनकी जो है हाल ही में गोली मारकर हत्या कर दी गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा जापान में जो है 2022 का क्वाड समिट भी आयोजित किया गया था, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा एशिया का महिलाओं का जो एशिया हॉकी कप है 2022 वाला, महिलाओं का यहाँ पे आप याद कर लीजिएगा, वीमेंस एशिया हॉकी कप 2022 जीता था जापान ने, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा जापान का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो हरा तीतर है। इसकी राजधानी टोक्यो है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और वर्तमान में यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। अगला प्रश्न है, परम अनंत सुपर कंप्यूटर कहाँ पर लगाया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। परम अनंत सुपर कंप्यूटर कहाँ पर लगाया गया है? फटाक से इसका जवाब आपको बता देता हूँ मैं। आईआईटी गांधीनगर में आपका परम अनंत सुपर कंप्यूटर लगाया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य सुपर कंप्यूटर भी हाल ही में लगाए गए थे, जैसे आपका परम शक्ति, परम शक्ति कहाँ पर लगाया गया था? परम शक्ति आपका आईआईटी खड़गपुर में लगाया गया है। इसके बाद परम शक्ति, बस आप याद देखिएगा, परम शक्ति जो है आईआईटी खड़गपुर में लगाया गया है। इसके अलावा परम सिद्धि एआई जो है, परम, परम सिद्धि, परम सिद्धि एआई जो है यह भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। इसके अलावा परम अनंत आपका लगाया गया है आईआईटी गांधीनगर में, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा आयु नामक एक नया स्वास्थ्य व कल्याण ऐप लॉन्च किया गया है? तो आयु नामक एक नया स्वास्थ्य व कल्याण ऐप लॉन्च किया गया कर्नाटक के द्वारा। ऑप्शन आपका जो सी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, कर्नाटक के द्वारा। और अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, किस राज्य ने भारत के पहले ग्रीन फील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो बिहार के द्वारा जो है भारत के पहले ग्रीन फील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का जो है वह उद्घाटन किया गया था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। कौन सा देश बिटकॉइन को आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाने वाला दुनिया का दूसरा देश बना था? तो Central African Republican, Central African Republic जो है यह बिटकॉइन को आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाने वाला दुनिया का दूसरा देश बना था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण यह प्रश्न आपका है। पहला देश कौन था? तो पहला देश आपका था अल सल्वाडोर। पहला देश आपका था अल सल्वाडोर, जिसके द्वारा बिटकॉइन को आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाया गया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। और पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रेन योजना के तहत बच्चों को 18 वर्ष के होने पर हर महीने उन्हें कितनी राशि दी जाएगी? तो उन्हें जो है चार हज़ार रुपये दिया जाएगा। हाल ही में कौन सा राज्य चीनी उत्पादन के मामले में उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़कर प्रथम स्थान पर हो गया है? तो महाराष्ट्र जो है उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ चीनी उत्पादन के मामले में पहले स्थान पर हो गया है। अब उत्तर प्रदेश का स्थान जो है दूसरा हो गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किन दो राज्यों के बीच नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट हुआ था? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दिल्ली और पंजाब के मध्य हाल ही में नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट हुआ था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ पर स्थित है, जिसका हाल ही में नाम बदलकर और महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो मियाँ का बाड़ा बाड़ा रेलवे स्टेशन आपको मिलेगा राजस्थान में, तथा इसका नाम जो है हाल ही में बदल कर कर दिया गया था महेश नगर हॉल्ट। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, राजस्थान के बाड़मेर में। कहाँ? तो राजस्थान के बाड़मेर में यह मिलेगा, इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अस्त्र एम के वन किस प्रकार की मिसाइल है? तो यह एयर टू एयर मिसाइल है, इसके बारे में आपको याद रखना है। अस्त्र एम के वन किस प्रकार की मिसाइल है? तो अस्त्र एम के वन आपकी एयर टू एयर मिसाइल है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में किस राज्य में ज्योति संजीवनी योजना की शुरुआत की गई है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ज्योति संजीवनी योजना की जो शुरुआत है किस राज्य में की गई? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ज्योति संजीवनी योजना की जो शुरुआत है हाल ही में की गई कर्नाटक में। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी वाला दिया गया बिल्कुल सही दिया गया है।
हाल ही में किस देश के सनातन मंदिर सांस्कृतिक केंद्र में सरदार पटेल की प्रतिमा का अनावरण किया गया था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। सरदार पटेल की प्रतिमा का जो अनावरण है कहाँ पर किया गया था? तो हाल ही में कनाडा में किया गया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न, कनाडा के ओंटेरियो शहर में। और एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में किस भारतीय खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता? तो पीवी सिंधु के द्वारा जो है एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में कांस्य पदक जीता गया था। तो पीवी सिंधु का नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, और world summit of information society 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो आयोजन किया गया स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। आप याद रखिएगा, world summit of information society 2022 का जो आयोजन है यह जिनेवा में किया गया था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश में चीता किस देश से लाया जा रहा है? तो आप याद कर लीजिएगा, आपको पता होगा चीता जो है पूरी तरह से विलुप्त हो गए हैं भारत से। तो इन इनका पुनरुद्धार करने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक पहल स्टार्ट की गई है। उस पहल के तहत जो है भारत सरकार जो है आपकी दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से जो है चीता लाएगी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से जो है चीता लाए जाएंगे। कहाँ पर लाए जाएंगे? तो मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में। कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में जो है ये चीते लाए जाएंगे। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। विजिल मिशन का जो मिशन का जो संबंध है निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी से है? तो आप याद कर लीजिएगा, विजिल मिशन का जो संबंध है ये आपका यूरोपियन स्पेस एजेंसी से है। तो ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का यह मिशन है विजिल। इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा? तो सूर्य के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु होते हैं, जिनमें से आपका एल वन बिंदु एक हो गया और एक बिंदु आपका एल फाइव है। तो इन बिंदु पर जो है दो अंतरिक्ष यान तैयार तैनात किए जाएंगे आपके विजिल मिशन के तहत। तो सिंपल सी चीज़ आप याद रखिएगा, यह सूर्य से रिलेटेड आपका मिशन है। विजिल मिशन किसके द्वारा किया गया है? तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा किया गया है, यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा किया गया है। तथा इसरो के द्वारा भी एक आपका सूर्य का मिशन किया जा रहा है जिसका नाम है आदित्य एल वन मिशन। तो इसके बारे में आपको याद रखना, जो आदित्य एल वन मिशन है यह भी सूर्य से ही रिलेटेड है, यह इसरो के द्वारा किया जाएगा। और नासा के द्वारा भी एक सूर्य से रिलेटेड मिशन किया जाएगा जिसका नाम है पार्कर मिशन। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और निम्न में से कौन सी केंद्र सरकार की योजना ने मई 2022 के महीने में 100 करोड़ की बिक्री का आंकड़ा पार किया था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो वह कौन सी केंद्र सरकार की योजना है जिसने मई के महीने में जो है, मई 2022 के महीने में 100 करोड़ की बिक्री का आंकड़ा पार किया था? तो प्रधानमंत्री जन औषधि योजना ने जो है यह आंकड़ा पार किया था। इसके बारे में आपको याद रखना है। रसायन व उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत जो है यह योजना चलाई जाती है। इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित पुरुष एशिया कप पुरुष एशिया कप हॉकी 2022 का खिताब किसने जीता? तो दक्षिण कोरिया ने जीता है। इसके बारे में आपको याद रखना है। पुरुष एशिया कप हॉकी जो है जीता साउथ कोरिया ने और भारत का स्थान इसमें तीसरा था और आपका मलेशिया जो था दूसरे स्थान पे था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया था, इंपॉर्टेंट है। तथा महिलाओं का जीता था जापान ने, मैंने आपको बताया था इसके बारे में। तो पुरुषों का जीता दक्षिण कोरिया ने और महिलाओं का जीता जो है और जापान ने। तथा भारत का जो स्थान है पुरुष एशिया कप और हॉकी 2022 में यह तीसरे स्थान पर भारत था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में भारत ने कितने और भारत में कितने यूनिकॉर्न स्टार्टअप हो गए हैं? तो लगभग अब यूनिकॉर्न स्टार्टअप 103 के करीब हो गए हैं, 103 के करीब हो गए हैं। तो जो सौवां था, सौवां मार्क जो है हाल ही में इंडिया ने पार किया था, तो इसके बारे में आपको याद रखने की हाल ही में इंडिया के द्वारा 100 यूनिकॉर्न स्टार्टअप का मार्क पार किया गया था, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा सौवां स्टार्टअप कौन था, तो आप याद कर लीजिएगा, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और सौवां स्टार्टअप और यूनिकॉर्न था आपका, यहाँ पे देख पा रहे हो ओपन था। ओपन जो था यह एक न्यू बैंक है तथा यह भारत का सौवां यूनिकॉर्न स्टार्टअप था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा हाल ही में एक सौ एकवां यूनिकॉर्न कौन बना है, तो एक सौ एकवां यूनिकॉर्न बना है फिजिक्स वाला, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यूनिकॉर्न उन दुर्लभ स्टार्टअप को कहा जाता है जो एक बिलियन डॉलर से अधिक का मूल्यांकन हासिल कर लेता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, अटल न्यू यूनिव और न्यू इंडिया चैलेंज का दूसरा संस्करण किस संस्थान या मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अटल न्यू इंडिया चैलेंज का जो दूसरा संस्करण है किस संस्थान या मंत्रालय के द्वारा जो है शुरू किया गया? तो यह शुरू किया गया हाल ही में किसके द्वारा? तो यह आपका शुरू किया गया नीति आयोग के द्वारा, तो इसके बारे में आपको याद रखना काफ़ी महत्वपूर्ण है। अटल न्यू इंडिया चैलेंज का जो दूसरा संस्करण है यह नीति आयोग के द्वारा शुरू किया गया तथा वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं और इसके नए सीईओ बनाए गए हैं परमेश्वरन अय्यर। महाराष्ट्र और गुजरात अपना स्थापना दिवस एक मई को मनाते हैं, तो आप याद कर लीजिएगा एक मई 1960 को ये दोनों जो है राज्य बने थे, तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
और हाल ही में हर्षदा हर्षदा शरद गरुण, आप याद कर लीजिएगा, हाल ही में हर्षदा शरद गरुण निम्नलिखित में से किस खेल की जूनियर विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है? तो वेट लिफ्टिंग में जो है वेट वेट लिफ्टिंग का जो जूनियर विश्व चैंपियनशिप हुआ था, इसमें स्वर्ण पदक जीतने वाली और पहली जो है भारतीय महिला बन गई थी। इनका नाम था हर्षदा शरद गरुण। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। वेट लिफ्टिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में ई श्रम पोर्टल से जोड़ किस योजना को जोड़ने का काम जो है श्रम मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है? तो आप याद कर लीजिएगा, ई श्रम पोर्टल से कौन सी योजना जोड़ी जाएगी? तो यह योजना आपकी है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना को जो है ई श्रम पोर्टल से जोड़ने की बात चल रही है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा हाल ही में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना काफ़ी न्यूज में थी क्योंकि इसकी जो प्रीमियम की राशि है उसमें बदलाव किया गया था। तो चलिए बताइए कि वर्तमान में इसकी प्रीमियम की राशि कितनी है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की वर्तमान में प्रीमियम की राशि कितनी है, इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है और 2022 की थीम यहाँ पे आपसे पूछी जा रही है कौन सी है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम थी योगा फॉर ह्यूमैनिटी। इसके बारे में आपको याद रखना है। प्रत्येक वर्ष 21 जून का जो दिन होता है यह अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार जो है 2015 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। इस वर्ष 2022 इसकी थीम है योगा फॉर ह्यूमैनिटी। हाल ही में लॉन्च पुस्तक एडवेंचर इन रीडिंग के लेखक कौन है? तो रस्किन बॉन्ड है। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इनके द्वारा एक और पुस्तक लिखी गई है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, listen to your heart the London adventure, जिसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा कार्यालयों में भ्रष्टाचार को कम करने के लिए ए सी बी चौदह हज़ार चार सौ ए सी बी चौदह हज़ार चार सौ नामक एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है? तो आंध्र प्रदेश के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा जो पौधा है पोसीड पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस किस देश में खोजा गया है? तो आप याद कर लीजिएगा, दुनिया का जो सबसे बड़ा पौधा है पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस, यह खोजा गया था आपका कहाँ पर? तो यह आपका खोजा गया ऑस्ट्रेलिया में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, और हाल ही में किस राज्य ने पश्चिम बंगाल को फाइनल में हराकर संतोष ट्रॉफी का खिताब जीता था? तो आप याद कर लीजिएगा, संतोष ट्रॉफी का खिताब जीता इस वर्ष केरल ने। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, पश्चिम बंगाल को हराकर। इसके बारे में आपको याद रखना है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2022 कब मनाया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2022 आपका मनाया गया तीन मई को। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, तीन मई को जो है आपका वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे मनाया गया। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। इसके बाद 2022 का जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स था, इसमें भारत का स्थान डेढ़ सौवां है और नॉर्वे जो है पहले स्थान पे था, इंपॉर्टेंट है।
और निम्नलिखित में से कौन सा शिपयार्ड जो है पहले स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन वाले इलेक्ट्रिक वाहनों का निर्माण करेगा? तो आप याद कर लीजिएगा। और निम्नलिखित में से कौन सा शिपयार्ड है? तो यह आपका जो कोचिन शिपयार्ड है, कोचिन शिपयार्ड के द्वारा जो है पहले स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन वाले इलेक्ट्रिक जहाज़ों का जो है निर्माण किया जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है। हाल ही में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा किस राज्य में पायलट आधार पर एम वन फाइव पेट्रोल को लॉन्च किया गया है? तो इस पेट्रोल को लॉन्च किया गया असम के तिनसुकिया जिले में किसके द्वारा? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा। तो इसको आपको याद रखना है, पेट्रोल का नाम है एम वन फाइव। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है। अगला प्रश्न आपके सामने है, ऑपरेशन रक्त चंदन का संबंध किससे है? तो आप याद कर लीजिएगा, ऑपरेशन रक्त चंदन का संबंध है और रेड और लाल चंदन से तथा लाल चंदन की स्मगलिंग को रोकने के लिए जो है इसको शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हाल ही में किस शहर में गरीब कल्याण सम्मेलन का आयोजन किया गया है? तो आप याद कर लीजिएगा, शिमला में जो है गरीब कल्याण सम्मेलन का आयोजन किया गया। इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। और हाल ही में उत्तराखंड में कहाँ पर लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना की गई है? तो उत्तराखंड के नैनीताल में। कहाँ? तो उत्तराखंड के नैनीताल में लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना की गई। An intent to serve a civil servant remembers, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चेतन तेजेंद्र खन्ना, तेजेंद्र खन्ना की यह पुस्तक है, इसका नाम है an intent to serve a civil servant remembers. इसके बारे में आपको याद रखना है, तेजेंद्र खन्ना ने इसको लिखा है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। मुख्यमंत्री मितान योजना किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? तो छत्तीसगढ़ के द्वारा जो है यह योजना शुरू की गई है। इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में किस राज्य ने कैदियों के लिए जीवहला नामक एक नया ऋण योजना शुरू की थी? तो जीवहला नामक जो ऋण योजना है यह शुरू की गई थी महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। इसने अपने कैदियों के लिए, यानी कि महाराष्ट्र के जिलों में जो कैदी बंद हैं उनके लिए एक ऋण सुविधा की शुरुआत की गई जिसका नाम है जीवहला। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। महाराष्ट्र आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में central board of direct taxes का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो नितिन गुप्ता को नियुक्त किया गया। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। पूर्वांचल का पहला प्राकृतिक विज्ञान संग्रहालय कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो गोरखपुर में बनाया जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और यूपी के और यूपी जीके में आपसे यह पूछा जा सकता है, तो आप याद कर लीजिएगा। पूर्वांचल का पहला जो प्राकृतिक विज्ञान संग्रहालय है यह कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो गोरखपुर में यह बनाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट है, गोरखपुर आपका राइट आंसर है। आईसीजीएस कमला देवी क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आईसीजीएस कमला देवी क्या है भैया? तो यह जो है आपका तेज गश्ती पोत है, आप याद कर लीजिएगा, यह एक तेज गश्ती पोत है आईसीजीएस जो है कमला देवी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तथा इसको बनाया किसने है? तो इसको बनाया गया है जी आर एस सी के द्वारा, Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के द्वारा इसको बनाया गया है I C A I C G S Kamala Devi को। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। स्नूकर के विश्व चैंपियन खिलाड़ी रोनी ओ सुलिवन का संबंध किस देश से है? तो इंग्लैंड से संबंधित आपके हैं रोनी ओ सुलिवन तथा ये स्नूकर के खिलाड़ी हैं, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। कांस फिल्म मार्केट का ऑफिशियल कंट्री ऑफ ऑनर कौन सा देश है? तो इंडिया था, इसके बारे में आपको याद रखना है। कांस फिल्म मार्केट कहाँ का है? तो फ्रांस का है। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड कैंपस का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा, नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड कैंपस का जो उद्घाटन है किया गया था बेंगलोर में, किसके द्वारा? तो गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। हाल ही में दूसरे इंडिया नॉर्डिक समिट का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो डेनमार्क में जो है किया गया इंडिया नॉर्डिक समिट का आयोजन। दूसरा वाला यहाँ पे बात हम कर रहे हैं, पहला वाला आपका स्टॉकहोम में हुआ था। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, और किसको नियुक्त किया गया था? तो आपके नियुक्त किए गए थे तरुण कपूर। तरुण कपूर को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। और तुर्की का नया नाम क्या होगा? तो तुर्की को अब बुलाया जाएगा तुर्की ए के नाम से। किस नाम से? तो तुर्की को अब तुर्की ए के नाम से बुलाया जाएगा। श्रेष्ठ योजना का कार्यान्वयन कौन सा मंत्रालय करता है? तो आप याद कर लीजिएगा, श्रेष्ठ योजना का जो कार्यान्वयन है यह किया जाता है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। तो ऑप्शन आपका बी वाला यहाँ पे बिल्कुल सही है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। हाल ही में किसके द्वारा एक राष्ट्रव्यापी अभियान पुनीत सागर अभियान की शुरुआत की गई थी? तो एनसीसी के द्वारा की गई थी। हाल ही में आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ निम्न में से किस टेलीमेडिसिन सेवा को जोड़ा गया है? तो आप याद कर लीजिएगा, ई संजीवनी टेलीमेडिसिन जो सेवा है इसको हाल ही में आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ ऐड कर दिया गया है, जोड़ दिया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंतर्गत जो है चौदह अंकों का आभा नंबर भी दिया जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, तो यहाँ पे आई ए एफ यानी कि Indian air force heritage centre की जो स्थापना है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में की जाएगी? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Indian air force heritage centre की जो स्थापना है यह चंडीगढ़ में की जाएगी। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, चंडीगढ़ में। और आंचल योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? यह एक प्रकार का गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य अभियान है जिसका नाम है आंचल। तो इसकी जो शुरुआत है किस राज्य सरकार के द्वारा की गई? तो आप याद कर लीजिएगा, राजस्थान की सरकार के द्वारा। ऑप्शन आपका जो भी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा, राजस्थान। तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
द इंडिया स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो द इंडिया स्टोरी पुस्तक किसने लिखी है? तो बिमल जलान के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है। सुपर इंपॉर्टेंट यह बुक है आपके एग्जाम के लिए। बिमल जलान के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है, एकदम नई पुस्तक है, मई के महीने में लिखी गई है द इंडिया स्टोरी, इसके बारे में आप याद रखिएगा। हाल ही में ग्लोब सेक 2022 फोरम की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई? तो स्लोवाकिया के द्वारा की गई। काफ़ी महत्वपूर्ण है। स्लोवाकिया के द्वारा जो है हाल ही में ग्लोब सेक फोरम 2022 की मेजबानी की गई और भारत की तरफ से इसमें गए थे एस जयशंकर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में बिना सप्लीमेंटल ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिना सप्लीमेंटल ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर फतह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं पियाली बसाक। तो इनका नाम आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो पहली महिलाएँ होती हैं ना, एक आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। तो इस प्रकार के प्रश्नों को कम से कम आप दिमाग में हमेशा के लिए बैठा लिया करिए। तो पियाली बसाक आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। हाल ही में शिक्षा मंत्री के द्वारा किस प्रकार के स्कूल खोलने की घोषणा की गई है? तो अब जो है किस प्रकार के स्कूल खोले जाएंगे? तो पीएम श्री स्कूल खोले जाएंगे तथा इसमें जो है जो शिक्षा अब होगी, जो एजुकेशन होगी, अब नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत दी जाएगी। जो नई वाली शिक्षा नीति आई थी ना, उसी के तहत जो है अब ये सभी स्कूल खोले जाएंगे। तो इन स्कूल का क्या नाम होगा? पीएम श्री स्कूल। इसके बारे में आपको याद रखना है, पीएम श्री स्कूल। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में दुनिया की पहली फिशिंग कैट सेंसन सेंसस जो है किस झील पर किया गया? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दुनिया की पहली फिशिंग कैट सेंसस किस झील पर किया गया था? तो चिल्का झील, उड़ीसा की जो फेमस चिल्का लेक है, चिल्का झील है, यहीं पर जो है दुनिया की पहली फिशिंग कैट सेंसस का जो है को जो है किया गया था। तो ऑप्शन आप आपका जो बी वाला है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, चिल्का झील। हाल ही में संप्रीति युद्ध अभ्यास का जो आयोजन है भारत और किस देश के मध्य किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, संप्रीति युद्ध अभ्यास का जो आयोजन है भारत और बांग्लादेश के मध्य किया गया। तो ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में वर्ल्ड सिटीज समिट 2022 जो है और निम्नलिखित में से इसमें किसे जो है आमंत्रित किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो वर्ल्ड सिटीज समिट में जो है किसको आमंत्रित किया गया था? तो अरविंद केजरीवाल को इसमें आमंत्रित किया गया था। तो ऑप्शन आपका जो सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा वर्ल्ड सिटीज समिट 2022 का जो आयोजन है किया गया था सिंगापुर में, इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता था राफेल नडाल ने। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है।
यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पुरुष एकल और महिला एकल दोनों मैंने लिखा हुआ है फ्रेंच ओपन का। तो पुरुष एकल का खिताब जीता राफेल नडाल ने, जो कि स्पेन के रहने वाले हैं, उप विजेता इसमें थे कैस्पर रूड। इसके बाद महिला एकल का खिताब जीता ईगा स्विटक ने, जो कि पोलैंड के रहने वाली हैं, और उप विजेता थी कोको गॉफ। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में किस भारतीय शहर में ओलंपिक स्तर के खेल परिसर की आधारशिला रखी गई है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अहमदाबाद में ओलंपिक स्तर के खेल परिसर की जो है आधारशिला रखी गई। तो ऑप्शन आपका बी वाला बिल्कुल सही है। इंटरपोल और इंटरपोल जनरल असेंबली 2022 का जो आयोजन है कहाँ पर किया जाएगा? तो नई दिल्ली में किया जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण है प्रश्न है। हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 को किसने जीता था? तो आप याद कर लीजिएगा, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज़ गेम 2021 को जीता था जैन यूनिवर्सिटी ने। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यहीं पर जो है इसका आयोजन भी किया गया था, जैन यूनिवर्सिटी में ही इसका आयोजन भी किया गया था। तो इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे इसके बारे में पूछा जा सकता है, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। जैन यूनिवर्सिटी के द्वारा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज़ गेम्स जीते गए थे। तो ऑप्शन जो बी वाला आपका दिया गया है यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। तथा यह जो आपकी जैन यूनिवर्सिटी आपको बेंगलोर में मिलेगी, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा जैन यूनिवर्सिटी ने टोटल जो है बत्तीस मेडल जीते तथा इन बत्तीस मेडल में से आपके बीस जो है गोल्ड थे, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और निम्नलिखित में से किस शहर में भारत के पहले अनूठे प्रकार के फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब का आयोजन किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा हैदराबाद में यह किया गया। तो ऑप्शन आपका जो ए वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, हैदराबाद में। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस व्यक्ति को सीआईए का पहला चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है नंद मूल चंदानी। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। नंद मूल चंदानी को हाल ही में सीआईए का पहला चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर नियुक्त किया गया। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, यह अमेरिकन एजेंसी है सीआईए, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। और 8000 मीटर से ऊपर की पाँच चोटियों को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है, डायरेक्टली इससे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इनका नाम है, और इनका नाम आप याद कर लीजिएगा प्रियंका मोहिते। प्रियंका मोहिते जो हैं ये 8000 मीटर से ऊपर की पाँच चोटियों को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। तो प्रियंका मोहिते आपका राइट आंसर है, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ये कहाँ की रहने वाली हैं? तो महाराष्ट्र के सतारा की ये रहने वाली हैं। और बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 में पुरुष एकल खिताब किसने जीता था? तो पुरुष एकल का खिताब जीता गया ली जी जिया के द्वारा। कहाँ गए यहाँ पे? तो पुरुष एकल का खिताब इसमें जीता गया ली जी जिया के द्वारा। और महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो महिला एकल का खिताब जीता गया वांग जी ई के द्वारा। तो ये नाम आप थोड़ा सा अजीब है, यहाँ पे आप मैं लिख देता हूँ, इस प्रकार से लिखाएगा वांग जी ई, इसी के द्वारा जो है महिला एकल का खिताब जीता गया और पुरुष एकल का खिताब जीता ली जी जिया ने। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, ली जी जिया किस देश के खिलाड़ी हैं? तो यह मलेशिया के खिलाड़ी हैं। और वांग जी ई ये चाइना की प्लेयर हैं, खिलाड़ी हैं। इन्हीं के द्वारा जो है पुरुष एकल और महिला एकल का खिताब जीता गया। तो दोनों आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में वर्ल्ड फूड प्राइज़ 2022 किसे दिया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। वर्ल्ड फूड प्राइज़ 2022 किसे दिया गया है? तो इनका नाम क्या है? सिंथिया रोजेनवेक। ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा 1986 में जो है नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा जो है वर्ल्ड फूड प्राइज़ की शुरुआत की गई थी और जो पहला पुरस्कार था एम एस स्वामीनाथन को दिया गया था। तो ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने ब्लू ड्यूक को अपना स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया है? ब्लू ड्यूक को किसने अपना स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? और सिक्किम। सिक्किम जो राज्य है इसके द्वारा ब्लू ड्यूक को जो है स्टेट बटरफ्लाई घोषित किया गया था। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सिक्किम। इसके बारे में आपको याद रखना है, ऑप्शन ए। और हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट का उद्घाटन किया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा, दिल्ली में जो है नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट का जो है आयोजन किया गया। तो ऑप्शन आपका जो बी वाला यहाँ पे दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा, नई दिल्ली में। और शीतल साथी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। शीतल साथी उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो उड़ीसा के संभलपुर में। कहाँ? तो उड़ीसा के संभलपुर में यह त्यौहार मनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? उड़ीसा के संभलपुर में। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे दिया गया है, बिल्कुल सही हो जाएगा। हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन शुरू किया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन की हाल ही में शुरुआत की गई आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो आपका डी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा जो है क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन की शुरुआत की गई। इसके बारे में आपको याद रखना है। एक बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट का जो आयोजन है कहाँ कहाँ पर किया गया? यह एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है, जैसा कि नाम से आपको प्रतीत हो रहा होगा। तो इसका जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन किया गया आपका मंगोलिया में। कहाँ? मंगोलिया में जो है इसका आयोजन किया गया। इस शांति अभ्यास का नाम है एक्स खान क्वेस्ट। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण यह एक्सरसाइज है। यह एक बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास है एक्स खान क्वेस्ट, इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में प्रकाशित ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022 में भारत का स्थान आपसे पूछा जा रहा है क्या था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत का स्थान क्या था इसमें? तो भारत का स्थान इसमें था भैया आपका एक सौ इक्कीसवां। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी वाला दिया गया है ना, बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत का स्थान था इसमें एक सौ इक्कीसवां, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। पिछले साल भारत का स्थान था एक सौ बीसवां, तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। एक सौ बीसवां पिछले साल था और एक सौ इक्कीसवां जो है 2022 में हो गया है। और फिनलैंड जो है इसमें पहले स्थान पर है, इसके बारे में आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा, यहाँ पे मंगोलिया जो मैंने आपको बताया था, तो आप बताइए कि मंगोलिया और भारत के मध्य कौन सी एक्सरसाइज की जाती है? भारत और मंगोलिया के मध्य किस एक्सरसाइज का जो आयोजन है वो किया जाता है? इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, माता खीर भवानी मेला कहाँ पर मनाया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। माता खीर भवानी मेला के बारे में यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो माता खीर भवानी मेला आपका कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह आपका मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में। और जम्मू कश्मीर ऑप्शन आपका जो बी वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। और एक फेमस मंदिर है यहाँ पे, रगन्या देवी मंदिर। तो रगन्या देव देवी मंदिर के परिसर में जो है यह मेला मनाया जाता है, माता खीर भवानी मेला प्रत्येक वर्ष। तो जम्मू कश्मीर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और नासा का द विंसी मिशन किस ग्रह से संबंधित है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। नासा का जो द विंसी मिशन है यह संबंधित आपका किससे है? तो शुक्र ग्रह से संबंधित है, वीनस से संबंधित है। ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा, शुक्र ग्रह से संबंधित है। अगला प्रश्न है, और मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है? आपको बताना है। मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो यह आपका संबंधित है नई दिल्ली से, दिल्ली से। तो ऑप्शन आपका जो बी वाला यहाँ पे दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा। दिल्ली के हाल ही में नए लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाए गए हैं, नए उपराज्यपाल बनाए गए हैं विनय कुमार सक्सेना। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका हो जाएगा दिल्ली। चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो हरियाणा के पंचकुला में किया गया था और हरियाणा ने ही इसको जीता भी है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, हरियाणा ने इसको जीता भी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न, तो हरियाणा के पंचकुला में इसका आयोजन किया गया था। चलिए कमेंट बॉक्स में आप हमें बताइए कि अगले वर्ष यानी कि 2023 के जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगे इनका जो आयोजन है कहाँ पर किया जाएगा। फटाक से इसका जवाब दीजिए आप कमेंट बॉक्स में। इसके बाद यहाँ पे अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, और किस मंत्रालय के द्वारा सी ए पी एफ पुनर्वास योजना शुरू की गई है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। सी ए पी एफ पुनर्वास योजना जो है किस मंत्रालय के द्वारा स्टार्ट की गई है, शुरू की गई है? फटाक से इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। आंसर तो सामने ही सब लिखा गया है। तो गृह मंत्रालय के द्वारा जो है सी ए पी एफ पुनर्वास योजना की शुरुआत की गई है, इसके बारे में आपको याद रखना है गृह मंत्रालय के द्वारा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे टू द पॉइंट हम बात करेंगे, अब जल्दी जल्दी वीडियो को समाप्त करेंगे।
हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के दूसरे स्क्वाड्रन को कहाँ पर कमीशन किया गया? तो कोच्चि में किया गया था इसके दूसरे स्क्वाड्रन को, और पहला वाला जो स्क्वाड्रन था वह भुवनेश्वर में कमीशन किया गया था और दूसरा वाला स्क्वाड्रन हाल ही में कोच्चि में कमीशन किया गया है भारतीय तटरक्षक बल का। यूएस ओपन कराटे चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर कराटे मिक्स इवेंट में स्वर्ण पदक जीतने वाली देश की पहली महिला कराटे एथलीट बन गई आपकी सुप्रिया जाटव। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, सुप्रिया जाटव जो हैं कराटे मिक्स इवेंट में स्वर्ण पदक जीतने वाली देश की पहली महिला कराटे एथलीट बन गई है। तो इनका नाम है सुप्रिया जाटव। एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण यह प्रश्न है। गौर भारती बाइसॉन जिसको हम बोलते हैं को समर्पित भारत की पहली सफारी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो आप याद कर लीजिएगा कर्नाटक के शिवमोगा में। कहाँ? तो कर्नाटक के शिवमोगा में जो है गौर यानी कि आपका जो जिसको हम भारतीय बाइसॉन के नाम से जानते हैं, इसके लिए एक सफारी अलग से स्थापित की जा रही है कर्नाटक के शिवमोगा डिस्ट्रिक्ट में, जिले में। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन के पार्टियों का सम्मेलन कॉप फिफ्टीन का जो आयोजन इस वर्ष किया गया कोट डी आइवरी शहर आपको मिलेगा अबिरजान में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन का जो कॉप फिफ्टीन है इसका जो पंद्रहवां सत्र है यह आयोजित किया गया अबिरजान के कोट दी आइवरी शहर में। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, हाल ही में छब्बीसवीं बार जो है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली नेपाली शेरपा का क्या नाम है आपसे पूछा जा रहा है। तो नेपाली शेरपा का नाम है कामी रीता शेरपा। नाम इंपॉर्टेंट है, कामी रीता शेरपा। तो इसका नाम आप याद कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए है, आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो छब्बीसवीं बार, छब्बीसवीं बार आप याद कर लीजिएगा, छब्बीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले नेपाली शेरपा का क्या नाम है? तो नेपाली शेरपा का नाम है भैया, इनका नाम है आप याद कर लीजिएगा कामी रीता शेरपा। इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर पाँच हजार साल पुरानी आभूषण बनाने की फैक्ट्री खोजी गई है? तो राखीगढ़ी, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल है जो आपको मिलेगा हरियाणा में, यहीं पर पाँच हजार साल पुराने आभूषण बनाने की जो फैक्ट्री है वह खोजी गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में लाडली लक्ष्मी योजना के दूसरे चरण का जो शुभारंभ किया गया मध्य प्रदेश में, इसके बारे में आपको याद रखना है। लाडली लक्ष्मी योजना के दूसरे चरण का जो शुभारंभ है यह मध्य प्रदेश में किया गया। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
किस भारतीय को कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान उनकी सेवा के लिए ब्रिटिश सम्मान एमबीई दिया गया है? तो ब्रिटिश सम्मान एमबीई दिया गया है गुरुस्वामी कृष्णमूर्ति को। राइट आंसर आपका हो जाएगा। अथवास पहल किस झील के कायाकल्प से संबंधित है? तो डल झील के कायाकल्प से संबंधित है आपकी अथवास पहल। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, डल झील। अगला प्रश्न है, कोस्टारिका के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? याद कर लीजिएगा, रोड्रिगो चेव्स। रोड्रिगो चेव्स जो हैं ये कोस्टारिका के नए राष्ट्रपति बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं, तो इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में पब्लिक सर्विस के क्षेत्र में किसे वर्ष 2022 का पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है? तो पब्लिक सर्विस के क्षेत्र में विभिन्न एरियाज में, विभिन्न क्षेत्रों में आपका पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है। तो एक क्षेत्र मैंने यहाँ पे सम्मिलित किया हुआ है पब्लिक वाला, एग्जाम में से प्रश्न पूछा जाता है। तो पब्लिक सर्विस के क्षेत्र में the Washington post को जो है यह पुरस्कार दिया गया, पुलित्जर पुरस्कार 2022। तो the Washington post आपका राइट आंसर है। और पंडित शिव कुमार शर्मा का हाल ही में निधन हो गया है, तो इनका संबंध किससे है? तो पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध है भैया सितार वादक किए थे, इनका हाल ही में निधन हो, सॉरी सितार नहीं संतूर हो गया यहाँ पे, सितार की जगह आप संतूर कर लीजिए। ये जो है संतूर वादक थे। किस प्रकार के वादक थे ये आपके? संतूर वादक थे पंडित शिव कुमार शर्मा, जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो ये संतूर नामक वाद्य यंत्र बजाते थे और ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये जम्मू कश्मीर के रहने वाले थे पंडित शिव कुमार शर्मा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संतूर वादक ये थे। पीएम वाणी योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? तो आप याद कर लीजिएगा, पीएम वाणी योजना शुरू की गई है रेलटेल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा। तथा इस यह योजना संबंधित किससे है? तो इसके अंतर्गत जो है वाईफाई की सुविधा दी जाती है ब्रॉडबैंड के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यानी कि वाईफाई की सुविधा से, फ्री वाईफाई की सुविधा से संबंधित आपका है पीएम वाणी योजना। तो इसके बारे में आपको कंफ्यूज नहीं होना है और इसको शुरू किया गया है रेलटेल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा। और भारत में सबसे बड़ा lithium ion bat ion battery plant किस राज्य में शुरू किया गया है? तो गुजरात में जो है। और भारत का सबसे बड़ा लिथियम आयन बैटरी प्लांट शुरू किया गया, तो गुजरात आपका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। और Atal innovation mission prime playbook किस संस्थान के द्वारा लॉन्च की गई है? तो Atal innovation mission prime playbook जो है लॉन्च की गई नीति आयोग के द्वारा। The struggle for police reforms in India rural police to people police, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक को लिखा गया है आईपीएस प्रकाश सिंह के द्वारा। यह पुस्तक आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पुस्तक का क्या नाम है? तो the struggle for police reforms in India rural police to people police, इसको लिखा है आईपीएस प्रकाश सिंह ने। काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है आपकी।
और इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज एंटी पायरेसी ऑपरेशन के तहत जिबूती गया हुआ था? तो इस भारतीय नौसेना के जहाज का नाम था आईएनएस कोलकाता। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यह एक एंटी पायरेसी ऑपरेशन के तहत जो है जिबूती गया हुआ था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। देश का पहला organic waste powered electric vehicle charging station कहाँ पर स्थापित किया गया? तो मुंबई में जो है यह स्थापित किया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, मुंबई आपका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है। और नाटो की साइबर रक्षा इकाई में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। <clears throat> तो नाटो की साइबर रक्षा इकाई में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश बना आपका दक्षिण कोरिया। आप याद कर लीजिएगा, दक्षिण कोरिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय वास्तुकार को रॉयल गोल्ड मेडल 2022 दिया गया है? तो बालकृष्ण दोषी। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बालकृष्ण दोषी को जो है रॉयल गोल्ड मेडल 2022 दिया गया। ये क्या है? तो ये भारतीय वास्तुकार हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और भारत में पहला खादी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कहाँ खुलेगा? तो दिल्ली में खुलेगा। एयर इंडिया के सीईओ और एमडी कौन है वर्तमान में? तो विल्सन कैंपबेल हैं। आप याद कर लीजिएगा, विल्सन कैंपबेल जो है एयर इंडिया के सीईओ और एमडी हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे इनसे प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके अलावा चेयरमैन कौन है एयर इंडिया का? तो एन चंद्रशेखरन जो है चेयरमैन है। हाल ही में दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो यून सुक योल जो है ये दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। किस मुख्यमंत्री को रिलेंटलेस लिटरेरी परस्यूट के लिए बांग्ला अकादमी पुरस्कार मिला है? तो ममता बनर्जी को जो है यह पुरस्कार दिया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, बांग्लादेश की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी को। दिशा नामक ट्विन आइडेंटिकल सैटेलाइट किसने बनाया है? तो दिशा नामक जो है ट्विन आइडेंटिकल सैटेलाइट को बनाया गया किसके द्वारा? तो इसरो के द्वारा जो है इसको बनाया गया है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसरो के द्वारा। हाल ही में भारतीय टैप, हाल ही में भारत टैप पहल की शुरुआत किसके द्वारा की गई? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत टैप पहल की जो शुरुआत है यह की गई आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा? तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा भारत टैप पहल की जो है शुरुआत की गई। 2021-22 के लिए भारत में सबसे बड़ा मशरूम उत्पादक राज्य था आपका बिहार। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यह जो रिपोर्ट थी प्रकाशित की गई थी किसके द्वारा? तो भारतीय राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के आंकड़े प्रस्तुत किए गए थे दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए। राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के जो आंकड़े 2021-22 के लिए प्रस्तुत किए गए, उन आंकड़ों के अनुसार जो है मशरूम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य था आपका बिहार। जिसके बारे में आप याद देखिएगा। कौन सा देश जो है 2023 के साउथ ईस्ट एशियन गेम्स की मेजबानी करेगा? तो 2023 के आपके साउथ ईस्ट एशियन गेम्स होंगे कंबोडिया में, 2025 के आपके बैंकॉक में होंगे, 2027 के आपके मलेशिया में होंगे और 2022 वाला जो आयोजित किया जाएगा वो आपका वियतनाम में होगा। यानी कि 2021 का 2022 में आयोजित किया जाएगा और वो आपका कहाँ पर होगा? तो वो आपका वियतनाम में ही होगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और छात्रों के लिए मुफ्त नाश्ता योजना की शुरुआत हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा की गई है? तो यहाँ के जो सरकारी स्कूल है तमिलनाडु के, इन्हीं के द्वारा जो है यह घोषणा की गई थी कि ये छात्रों के लिए एक मुफ्त नाश्ता योजना की शुरुआत करेंगे। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। टेम्पल्टन प्राइज 2022 किसे दिया गया है? टेम्पल्टन प्राइज 2022 दिया गया फ्रैंक विलजेक को। किसको? तो फ्रैंक विलजेक को यह सम्मान, यह पुरस्कार दिया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन का विषय क्या था? तो याद कर लीजिएगा, दूसरे वैश्विक कोविड शिखर सम्मेलन का जो विषय था यह था महामारी की थकान की रोकथाम और तैयारी को प्राथमिकता, तथा यह वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया था और इसकी अध्यक्षता अमेरिका के पास थी। हाल ही में उत्कर्ष समारोह का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, उत्कर्ष समारोह का जो आयोजन है यह किया गया आपका कहाँ पर? तो यह किया गया गुजरात के भरूच में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, गुजरात के भरूच में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न आपके सामने है, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत का क्या स्थान था? तो भारत का 180वां स्थान था, सबसे लास्ट पे भारत था इस इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में। पहले स्थान पे आपका डेनमार्क था, दूसरे स्थान पर यूनाइटेड किंगडम था, तीसरे स्थान पर फिनलैंड था और भारत को सबसे आखिरी स्थान मिला था इस इंडेक्स में, इस रिपोर्ट में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, 180वां स्थान था भारत का। हाल ही में जारी स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स में भारत का कौन सा राज्य पहले स्थान पर था? तो हाल ही में जो आपकी स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स जारी किया गया था, प्रकाशित किया गया था, इसमें शीर्ष स्थान पे आपका तमिलनाडु था, जिसके बारे में आपको याद रखना है। बड़े राज्यों में पहले स्थान पे आपका तमिलनाडु था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और छोटे राज्यों में पहले स्थान पे कौन था? तो छोटे स्थान, छोटे राज्यों में पहले स्थान पे आपका था गोवा, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और यूनियन टेरिटरी में पहले स्थान पे था जम्मू कश्मीर, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। और उत्तर प्रदेश का इसमें क्या स्थान था? उत्तर प्रदेश का इसमें आठवां स्थान था चौथे स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, पिक्चर को पॉज करके इनके बारे में आप पढ़ लीजिएगा इत्मीनान से। मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ पे। हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा किस देश में स्टार्टअप ब्रिज का शुभारंभ किया गया था? तो स्टार्टअप ब्रिज का जो शुभारंभ हाल ही में किया गया था कतर में। तो आप याद कर लीजिएगा कतर, यानी कि ऑप्शन जो आपका बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा भारत और कतर के मध्य कौन से युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जाता है? तो जायर अल बहार नामक जो युद्ध अभ्यास है इसका जो आयोजन है वो भारत और कतर के मध्य किया जाता है। जायर अल बहार युद्ध अभ्यास इंडिया और कतर के मध्य होता है। आप याद कर लीजिएगा 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वह भी कतर में ही खेला जाएगा।
हाल ही में आईफा अवार्ड्स 2022 का जो आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो अबू धाबी में जो है आईफा पुरस्कार 2022 का आयोजन किया गया था। अबू धाबी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें विजेताओं को आप देख लीजिए, बस चार कैटेगरी आपको याद रखनी है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरुष, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और फिल्म। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आपके थे विक्की कौशल फिल्म सरदार उधम सिंह के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री थी आपकी कृति सेनन फिल्म मिमी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक आपके थे और विष्णुवर्धन फिल्म शेरशाह के लिए। और इसके बाद सर्वश्रेष्ठ फिल्म आपकी थी शेरशाह। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं आईफा अवार्ड्स 2022 की, इनका आयोजन किया गया आपका कहाँ पर? तो ये आयोजित किए गए थे अबू धाबी में। बालटॉप्स निम्नलिखित में से किस संगठन का एक वार्षिक सैन्य अभ्यास है? तो बालटॉप्स जो है किस संगठन का जो है वार्षिक सैन्य अभ्यास है? तो यह नाटो का जो है वार्षिक सैन्य अभ्यास है और इसका जो आयोजन इस वर्ष किया गया था कहाँ पर? तो इसका आयोजन किया गया था इस वर्ष स्वीडन में। और हाल ही में स्ट्रीट चाइल्ड की मदद करने के लिए किसके द्वारा सी I S S application को लॉन्च किया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा, इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा। आप याद कर लीजिएगा, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा जो है इस एप्लीकेशन को हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, स्टार मार्क आप इसको कर लीजिएगा। और हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा 105 घंटे में कितने किलोमीटर की सड़क का निर्माण करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में यह नाम दर्ज हो गया है अब। तो आप याद कर लीजिएगा, 105 घंटे में 75 किलोमीटर की सड़क बनाई गई है national highway authority of India के द्वारा। तो 105 घंटे में 75 किलोमीटर की सड़क अरावली से अकोला तक, अकोला आपको मिलेगा, सॉरी अमरावती से अकोला तक, अकोला आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। तथा एन एच ए आई की वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो अलका उपाध्याय हैं। इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में आवासीय समझौता भारत और किस देश के मध्य हुआ था? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य यह समझौता हुआ था। इसका पूरा नाम होता है Australia India water security initiative. तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में अंकटाड के द्वारा प्रकाशित विश्व निवेश रिपोर्ट में एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का क्या स्थान है? तो एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का क्या स्थान है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? इसका राइट आंसर आपका होने वाला है एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का स्थान है सातवां। सातवां आप याद कर लीजिएगा, एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत जो है सातवें स्थान पे है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तथा सबसे ज़्यादा एफडीआई प्रवाह किस देश में था? तो सबसे ज़्यादा एफडीआई का प्रवाह था अमेरिका में, दूसरे स्थान पे था चाइना, तीसरे स्थान पे था हांगकांग और भारत का स्थान था इसमें सातवां। तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किस शहर में Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का मुख्यालय स्थापित किया गया है? तो यह मुख्यालय स्थापित किया गया है अहमदाबाद में। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, अहमदाबाद में। चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 का जो आयोजन है कहाँ पर किया जा रहा है? तो आप याद कर लीजिएगा, चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 का जो आयोजन है यह किया जा रहा है आपका तमिलनाडु में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, तमिलनाडु आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी वाला दिया गया है ना, बिल्कुल सही हो जाएगा, तमिलनाडु में। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न, एग्जाम में पूछा जाने वाला यह प्रश्न है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। भारत में पहली बार, आप याद कर लीजिएगा, भारत में पहली बार जो है चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का जो आयोजन है वह किया जा रहा है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और इसका शुभंकर क्या है, इसका लोगो क्या है? तो इसका जो शुभंकर है वो है थाम्बी। आप याद कर लीजिएगा, इसका शुभंकर क्या है? तो इसका शुभंकर जो है थाम्बी। थाम्बी का मतलब क्या होता है तमिल भाषा में? तमिल में इसको छोटा भाई कहा जाता है थाम्बी को, तो यही इसका शुभंकर है। और जानवरों के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एनोकोवैक्स। यह जो है भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित कोविड नाइन्टीन की पहली वैक्सीन है। तो एनोकोवैक्स आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपका ए जो दिया गया है ना यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, एनोकोवैक्स। इसको बनाया किसने है? तो इसको बनाया गया है एक लेबोरेटरी है आईसीएआर की, नेशनल सेंटर ऑन इक्विन्स, यह आपको मिलेगा हरियाणा में, इसी के द्वारा इसको बनाया गया है। और अगला प्रश्न है, हाल ही में मनरेगा के तहत दो साल की अवधि के लिए लोकपाल किसे बनाया गया है? इंपॉर्टेंट है, मनरेगा के तहत जो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत दो साल की अवधि के लिए लोकपाल के रूप में किसे नामित किया गया, किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका नाम है N J Ojha. N J Ojha को जो है नियुक्त किया गया। ऑप्शन आपका जो ए वाला दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा। मनरेगा जो है ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत आती है। और हाल ही में यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट द्वारा जल प्रबंधन के लिए global sustainable development goal pioneer किसे दिया गया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यह दिया गया है रामकृष्ण मुकाविली को। किसको? तो रामकृष्ण मुकाविली को जो है यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट के द्वारा जल प्रबंधन के लिए global sustainable development goal pioneer दिया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। एग्जाम में आपसे एसडीजी से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसके बारे में यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है। तो यहाँ पे हमारे टोटल आपके सत्रह सस्टेनेबल गोल्स होते हैं, जिनमें से कम से कम स्टार्टिंग के पाँच छः तो आप याद कर लीजिएगा। पहले पे आता है नो पॉवर्टी, दूसरे पे आता है जीरो हंगर, तीसरे पे आता है good health and wellbeing आता है, चौथे पे आपका क्वालिटी एजुकेशन आता है, पाँचवें पे आपका जेंडर इक्वलिटी आता है, छठे पे आपका क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन आता है, छठे और सातवें पे आपका आता है Affordable and clean energy. इसके बाद आपका आता है आठवें नंबर पर decent work and economic growth. इनको एक बार आप देख लीजिएगा, एक से लेकर कम से कम पाँच या छः तक तो आप याद ही कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो संत तुकाराम शिला मंदिर का जो उद्घाटन है यह किया गया था हाल ही में कहाँ पर? महाराष्ट्र में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो महाराष्ट्र के देहू में, कहाँ? तो महाराष्ट्र के देहू में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा संत तुकाराम शिला मंदिर का जो उद्घाटन है वह किया गया था। तो आपका महाराष्ट्र राइट आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र में कहाँ पर? तो महाराष्ट्र के देहू में। और हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा किस राज्य में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर का उद्घाटन किया गया? तो यह किया गया आपका गोवा में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। गोवा में जो है राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर को स्थापित किया गया। गोवा आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में सुरक्षा मित्र योजना को किस राज्य में शुरू किया गया है? तो सुरक्षा मित्र योजना की जो शुरुआत है यह किस राज्य में की गई है? तो आप याद कर लीजिएगा, यह एक प्रकार का वाहन निगरानी सिस्टम है जो शुरू किया गया केरल में। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? केरल में। हाल ही में उन्नीसवें सांगरी लॉ डायलॉग का जो आयोजन है किस देश में किया गया है? तो सांगरी लॉ डायलॉग का जो आयोजन किया गया आपका सिंगापुर में, तथा सिंगापुर में ही आपका वर्ल्ड सिटीज समिट का भी आयोजन किया गया था, जिसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में एक पुस्तक को लॉन्च किया गया जिसका नाम है लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक। इन दो पुस्तकों में किसके भाषणों को सम्मिलित किया गया? सिंपल सी चीज़ आपसे पूछी जा रही है। तो ये दो पुस्तकें आपकी संग्रह किसके भाषणों का संग्रह हैं? तो ये दो पुस्तकें आपकी रामनाथ कोविंद के जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट भाषण हैं उन्हीं पर आधारित हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। रामनाथ कोविंद यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक, इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी ने मानेसर में एशिया का सबसे बड़ा 20 मेगावाट पावर का सोलर प्लांट स्थापित किया है? तो इसका नाम क्या है? तो इसका नाम आपका हो जाएगा मारुति सुजुकी। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? मारुति सुजुकी, यानी कि ऑप्शन आपका ए वाला दिया गया बिल्कुल सही है। हाल ही में किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स को जीता है? तो मैंने आपको बता दिया था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स को जीता है हरियाणा ने। ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा, हरियाणा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और हाल ही में किस राज्य ने किसानों के लिए फ्रूट्स सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया था? तो किसानों के लिए जो फ्रूट्स सॉफ्टवेयर है यह लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? तो यह लॉन्च किया गया कर्नाटक के द्वारा। ऑप्शन आपका जो सी वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा, कर्नाटक के द्वारा। अगला प्रश्न है, हाल ही में एस आर एस, हाल ही में जो आपके एस आर एस यानी कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो है उसी के द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। तो उस रिपोर्ट के अनुसार जो है किस राज्य की जीवन प्रत्याशा सबसे कम है, इंपॉर्टेंट है।
तो किस राज्य में जीवन प्रत्याशा सबसे कम है? तो छत्तीसगढ़ में जो है जीवन प्रत्याशा सबसे कम है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और यूपी जो है आपका सेकंड स्थान पे आता है इसमें। हाल ही में रबाब फातिमा को यूनाइटेड नेशन के अंडर सेक्रेटरी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इनका संबंध किस देश से है? तो रबाब फातिमा संबंधित है आपकी बांग्लादेश से। इनको जो है यूनाइटेड नेशन के अंडर सेक्रेटरी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया, तो ये रबाब फातिमा का संबंध बांग्लादेश से है। अग्निपथ योजना का संबंध आपका है और किससे? तो रक्षा से संबंधित, डिफेंस से संबंधित आपकी अग्निपथ योजना है, काफ़ी न्यूज में थी। इसके प्रारंभ का डेट आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में, तो इसकी डेट कम से कम आप याद कर लीजिएगा। और यह डिफेंस से संबंधित है आपकी अग्निपथ योजना। भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई किस जगह स्थापित की जाएगी? तो आप याद कर लीजिएगा, भारत की पहली जो डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई है चौबीस हजार करोड़ रुपए के निवेश के साथ स्थापित की जाएगी हैदराबाद में। ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे दिया गया है हैदराबाद, जो है हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा, इसके बारे में आपको याद रखना है। लेक सावा किस देश में है आपसे पूछा जा रहा है, जो लेक सावा है यह किस देश में है आपको बताना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो लेक सावा आपको कहाँ पर मिलेगी? यह हाल ही में सूख गई थी, इस कारण से यह न्यूज में थी, तो इराक में आपको मिलेगी लेक सावा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑप्शन आपका ए वाला जो दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा। पहली बार Indian European Union security and defence consultation का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, इसका जो आयोजन है पहली बार इंडिया यूरोपियन और union security and defence consultation का जो आयोजन है किया गया आपका ब्रुसेल्स में। ऑप्शन आपका जो बी वाला दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा, ब्रुसेल्स में। अगला प्रश्न आपके सामने है, दिया गया यहाँ पे, फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप किस देश में खेला जाएगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यह जो आपका फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप है आपका खेला जाएगा भारत में, तो इसके बारे में आपको याद रखना। और इसका जो फाइनल मैच है यह डी वाई पाटिल स्टेडियम नई नवी मुंबई में खेला जाएगा, इसके बारे में आपको याद रखना है। नवी मुंबई में जो आपका डी वाई पाटिल स्टेडियम है यहीं पे इसका फाइनल मैच भी खेला जाएगा। और ईभा इसका शुभंकर है, ईभा क्या है? तो एशियाटिक शेरनी है जो इसकी शुभंकर है फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप की। हाल ही में वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 जारी किया गया था, इसमें भारत की रैंक आपसे पूछी जा रही है क्या थी? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो लेटेस्ट की जो रैंकिंग जारी की गई है ये आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इस इंडेक्स में भारत का स्थान था सैंतीसवां, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, पिक्चर में भी आप देख पा रहे होंगे, और भारत का स्थान सैंतीसवां है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा इस वर्ष पहले स्थान पे आपका डेनमार्क था, दूसरे स्थान पे आपका स्विट्जरलैंड है, तीसरे स्थान पे आपका सिंगापुर है, इसके बारे में आपको याद रखना है। आईएमडी के द्वारा इसको जारी किया गया। हाल ही में सुर्खियों में रहा आई टू you to पहल, निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं है? तो आई टू you to पहल में आपके चार देश हैं, आप याद कर लीजिएगा, इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएस, ये चार देश हैं आपके।
I T I two U two में, इंडिया, इजराइल, यूएई और अमेरिका, यानी कि यूएसए। और भारत गौरव योजना के तहत भारत की पहली निजी ट्रेन जो है कोयम्बटूर से कहाँ तक चलाई गई? तो आप याद कर लीजिएगा, भारत गौरव योजना के तहत भारत की जो पहली निजी ट्रेन है यह कोयम्बटूर से शिरडी तक चलाई गई। तो शिरडी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी वाला जो दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा, शिरडी तक। अगला प्रश्न है, हाल ही में इंडस्ट्रियल डीकार्बोनाइजेशन समिट 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इंडस्ट्रियल डीकार्बोनाइजेशन समिट 2022 का जो आयोजन है कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन किया गया आपका नई दिल्ली में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, दिल्ली आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा इस समिट का जो आयोजन है 2022 वाले इंडस्ट्रियल डीकार्बोनाइजेशन समिट का जो आयोजन है यह किया गया था, मतलब उद्घाटन जो है किया गया था हमारे नितिन गडकरी के द्वारा, और इसका जो आयोजन इस समिट का 2022 के किया गया नई दिल्ली में। पृथ्वी दो किस प्रकार की मिसाइल है? इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी दो जो है किस प्रकार की मिसाइल है? तो यह सरफेस टू सरफेस, सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी वाला दिया गया बिल्कुल सही हो जाएगा, सतह से सतह। माइग्रेशन इन इंडिया 2020-21 रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो माइग्रेशन इन इंडिया 2020-21 नाम से एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई है सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, राव इंद्रजीत सिंह इसके, राव इंद्रजीत सिंह इसके मंत्री हैं। और हाल ही में युवा सांसदों का आठवां वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? तो युवा सांसदों का जो आठवां वैश्विक सम्मेलन है यह आयोजित किया गया आपका कहाँ पर? तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यह जो सम्मेलन है आपका मिस्र में आयोजित किया गया। इसके बारे में आपको याद रखना है, मिस्र में। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत और मिस्र के मध्य एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है डेजर्ट वॉरियर, इसके बारे में आप याद रखिएगा। हाल ही में पेमेंट विजन 2025 दस्तावेज निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया? तो पेमेंट्स विजन 2025 दस्तावेज जो है यह जारी किया गया भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा, आरबीआई के द्वारा। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और पेमेंट्स विजन 2025 डॉक्यूमेंट जो है आपका जारी किया गया आरबीआई के द्वारा। हाल ही में गुजरात के पावागढ़ की पहाड़ियों पर स्थित कालिका माता मंदिर का जो उद्घाटन है किस राज्य के द्वारा किया गया था, किस राज्य मतलब किसके द्वारा किया गया? तो इस मंदिर का उद्घाटन किया गया आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तथा यह जो मंदिर है इसको पुनर्विकसित किया गया है तथा यह मंदिर आपको मिलेगा आपके गुजरात के पावागढ़ पहाड़ियों के ऊपर। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? नरेंद्र मोदी। तथा यह मंदिर आपका है गुजरात के पावागढ़ की पहाड़ियों के ऊपर।
2021 में रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन के मामले में भारत का क्या स्थान है? तो 2021 में रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशन के मामले में भारत का स्थान तीसरा है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तीसरा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। पहले स्थान पे चाइना था, दूसरे स्थान पे आपका रसिया था, भारत इसमें तीसरे स्थान पे था। भारत में पहली बार किस राज्य में स्टील स्लैग से बने छः लेन वाले राजमार्ग का उद्घाटन किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो स्टील स्लैग से बने छः लेन वाले राजमार्ग का जो उद्घाटन है आपका किया गया था कहाँ पर? तो गुजरात के हजीरा में। कहाँ? सूरत के पास एक जगह है हजीरा, यहीं पे जो है इसका उद्घाटन किया गया था। तो राइट आंसर आपका क्या जाएगा? गुजरात में। इसके बारे में आपको याद रखना है, अगर डीप आपसे पूछ ले तो आप याद कर लीजिएगा सूरत के हजीरा में। भारत की पहली कन्या पंचायत, जिसे हम बालिका पंचायत के नाम से भी जानते हैं, इसकी शुरुआत कहाँ पर की गई थी? तो बालिका पंचायत की जो शुरुआत है हाल ही में की गई थी गुजरात में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, गुजरात में। निम्नलिखित में से कहाँ का हेनले गांव है जो भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बनने जा रहा है? तो लद्दाख का जो हेनले गांव है यह भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व बनने जा रहा है। तो हेनले गांव कहाँ का है? तो लद्दाख का है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हाल ही में जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई को किसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई को जो है भारतीय प्रेस परिषद का, किसका? तो भारतीय प्रेस परिषद का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो आप याद कर लीजिएगा, भारतीय प्रेस परिषद का जो नया अध्यक्ष है रंजना प्रकाश देसाई को नियुक्त किया गया है। सिप्री ईयर बुक 2022 के अनुसार किस देश में सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वॉर हेड्स हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में 2022 के लिए सिप्री की ईयर बुक आई थी, तो इस सिप्री की ईयर बुक के अनुसार सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वॉर हेड्स वाला देश कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वॉर हेड्स आपको मिलेंगे कहाँ पर? <clears throat> तो रसिया में सबसे ज़्यादा हैं। इसके बारे में आपको याद रखना, रसिया में सबसे ज़्यादा हैं। सेकेंड स्थान पे आपका यूएसए है, इसके बारे में आपको याद रखना। थर्ड स्थान पे आपका चाइना है, इसके बाद फोर्थ स्थान पे आपका फ्रांस है, और इसके बाद आपका भारत का रैंक क्या है? तो भारत जो है आपका सातवें स्थान पे है, यानी कि और पहले स्थान पे रूस है, दूसरे स्थान पर यूएसए है, तीसरे स्थान पे चीन है, चौथे स्थान पे फ्रांस है, पाँचवें पे आपका यूनाइटेड किंगडम है, छठवें स्थान पे आपका पाकिस्तान है और सातवें पे आपका इंडिया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, और हाल ही में 2022 की एनुअल ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो इसका प्रकाशन किया गया United Nation High Commissioner for Refugees के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, U N H C R जिसको हम बोलते हैं United Nations High Commissioner for Refugee, इसके बारे में आपको याद रखना है। हमदा अब्दी बर्रे किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये जो हैं आपके हमजा आब्दी बर्रे बने हैं कहाँ के प्रधानमंत्री? तो ये बने हैं सोमालिया के। ऑप्शन आपका जो सी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा, सोमालिया के। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और हाल ही में किस देश ने अपना तीसरा विमान वाहक पोत फुजियान लॉन्च किया है? तो यह तीसरा विमान वाहक विमान वाहक पोत है कहाँ का? तो चीन का है। तो इसका नाम क्या है? तो फुजियान आपका राइट, फुजियान इसका नाम है और चीन का यह विमान वाहक पोत है तीसरे नंबर का। और हाल ही में मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना और पोषण सुधा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप याद कर लीजिएगा। ये दोनों योजनाएँ आपकी कहाँ की हैं? तो ये दोनों योजनाएँ आपकी हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? गुजरात की ये दोनों योजनाएं हैं, मुख्यमंत्री मातृ शक्ति योजना और पोषण सुधा योजना गुजरात की। ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन सी गुजरात। हाल ही में भूमि रिकॉर्ड रखरखाव में पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए आपकी ज़मीन आपकी निगरानी कार्यक्रम कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो आपकी ज़मीन आपकी निगरानी कार्यक्रम लॉन्च किया गया जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में। हाल ही में मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो आप याद कर लीजिएगा, मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन का जो आयोजन किया गया आपका हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर? तो हिमाचल प्रदेश में। इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो हिमाचल जो प्रदेश है आपका राइट आंसर हो जाएगा। तथा इसमें जो है अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी इस पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की? तो मुख्य सचिवों का जो पहला राष्ट्रीय सम्मेलन था इसकी अध्यक्षता की गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तथा इसका जो आयोजन था हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में H P C A stadium में किया गया था। और मासिनराम किस राज्य में स्थित है? तो मेघालय में स्थित यह है आपका मासिनराम तथा यह सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है। और विश्व का सबसे आ, मतलब विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस देश में स्थित है? तो कतर का यह हवाई अड्डा है हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि लगातार दूसरे साल विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा चुना गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है हमद। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कतर का यह हवाई अड्डा है हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और निम्नलिखित में से किस योजना को जो है UNESCO Kings Hamad Isa Al Khalifa prize से सम्मानित किया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो यह योजना आपकी कौन है? पीएम ई विद्या योजना को जो है हाल ही में जो है हाल ही में UNESCO King Hamad bin Isa Al Khalifa prize से सम्मानित किया गया। तो पीएम ई विद्या स्कीम आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपका जो दिया गया है बी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। हाल ही में गुस्तावो पेट्रो किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो गुस्तावो पेट्रो जो है बने हैं ये आपके कोलंबिया के राष्ट्रपति। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कोलंबिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ ही कोलंबिया की जो पहली महिला black woman vice vice president बनी है यहाँ की, वाइस प्रेसिडेंट जो हैं पहली ब्लैक वुमन बनी है, जिनका नाम क्या है? तो इनका नाम है फ्रांसिया मार्क्वेज। इनके बारे में आपको याद रखना है। और भारतीय संविधान अनकही कहानी पुस्तक के लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं, तो ये पुस्तक लिखी गई है राम बहादुर राय के द्वारा। किसके द्वारा? तो राम बहादुर राय के द्वारा। हाल ही में निर्माण श्रमिकों के कौशल विकास और कौशल प्रशिक्षण के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो निर्माण श्रमिकों के कौशल प्रशिक्षण के लिए एक स्कीम शुरू की गई जिसका नाम है निपुण। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, निपुण स्कीम। इसके बारे में आपको याद रखना है। अ, किस राज्य में अब राज्यपाल की जगह मुख्यमंत्री राज्य द्वारा संचालित विश्वविद्यालय के कुलपति होंगे? तो यह मेजर चेंज किया गया है आपके पश्चिम बंगाल में। और पश्चिम बंगाल के जो राज्य द्वारा संचालित विश्वविद्यालय होंगे उनके कुलपति होंगे मुख्यमंत्री। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारतीय नौसेना के द्वारा फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी में कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया है? तो फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी में जो है आपका कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑपरेशन जो आपका है इसका नाम है ऑपरेशन संकल्प। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे दिया गया ऑपरेशन संकल्प बी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑपरेशन संकल्प। तो इसके बारे में आपको याद रखना। भारतीय नौसेना की तरह इसको शुरू किया गया और इसमें कौन सा जहाज गया था भारतीय नौसेना का? तो I N S तलवार गया था। और हाल ही में national conference on cyber security और cyber safety and national security का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो national conference on cyber safety and national security इसका जो आयोजन है, मतलब इसका जो आयोजन है किया गया नई दिल्ली में। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? नई दिल्ली, ऑप्शन आपका A. Gautam Adani the man who changed India पुस्तक के लेखक कौन है? तो आर एन भास्कर हैं, आप याद कर लीजिएगा आर एन भास्कर हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किस शहर में doctor Bhimrao Ambedkar school of economics विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया गया? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो वह कौन सा शहर है? तो बेंगलोर में। कहाँ? तो बेंगलोर में जो है पीएम मोदी के द्वारा जो है doctor Bhimrao Ambedkar school of economics विश्वविद्यालय के नए परिसर का जो है उद्घाटन किया गया था। तो बेंगलुरु आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस देश के द्वारा नूरी, नूरी नामक जो है अंतरिक्ष रॉकेट का जो है लॉन्च किया गया था? तो नूरी जो आपका है यह पहला घरेलू अंतरिक्ष रॉकेट है इस देश का। तो यह देश आपका है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया का यह पहला घरेलू अंतरिक्ष रॉकेट है नूरी, जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो नूरी जो है आपका पहला घरेलू अंतरिक्ष रॉकेट है दक्षिण कोरिया का।
One nation one ration card योजना को लागू करने वाला अंतिम व छत्तीसवां राज्य कौन सा बना है? तो असम जो है अंतिम व छत्तीसवां राज्य बना। छत्तीसवां राज्य का यहाँ पे मतलब है यूटी और स्टेट को मिला के यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, तो अंतिम राज्य आपका है असम। इसके बारे में आपको याद रखना है। और कार्टे परवान गुरुद्वारा कहाँ पर स्थित है? यह न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि हाल ही में इस पर हमला किया गया था आतंकवादियों के द्वारा, तो अफगानिस्तान में आपको मिलेगा यह कार्टे परवान गुरुद्वारा, तो इसके बारे में आपको याद रखना है अफगानिस्तान में। और पीएम मोदी के द्वारा सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो बेंगलुरु में जो है इसका उद्घाटन किया गया था। इसके बारे में आपको याद रखना है, सेंटर फॉर ब्रेन रिसर्च का उद्घाटन किया गया था बेंगलुरु में। और मुनि सुव्रतनाथ बीसवें तीर्थंकर थे, इनकी मूर्ति जो है हाल ही में कहाँ पर स्थापित की गई? तो जैन धर्म के बीसवें तीर्थंकर थे मुनि सुव्रतनाथ, इनकी मूर्ति स्थापित की गई कर्नाटक में। इसके बारे में आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र की पहली, संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के अगले अस्थायी प्रतिनिधि यूनाइटेड नेशन में कौन होगा? तो रुचिरा कंबोज होंगे। इनके बारे में आपको याद रखना है, रुचिरा कंबोज जो है अगली अस्थायी प्रतिनिधि होंगी यूनाइटेड नेशन में भारत की तरफ से। इसके बारे में आप याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मिशन के अंतर्गत बैगनी क्रांति की शुरुआत की गई है? तो मिशन अरोमा के अंतर्गत जो है बैगनी क्रांति की शुरुआत की गई हाल ही में, आप इसे याद कर लीजिएगा। जम्मू कश्मीर में लेवेंडर की खेती के लिए जो है आपका मिशन अरोमा शुरू किया गया था। हाल ही में जम्मू कश्मीर में किस जगह, आप याद कर लीजिएगा, हाल ही में जम्मू कश्मीर में किस जगह जो है सिस्मोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी खोली गई है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर में किस जगह पर सिस्मोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी खोली गई है? तो यह आपकी उधमपुर में खोली गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अक्टूबर 2022 में इंडो पैसिफिक इंडीवर एक्सरसाइज कहाँ पर आयोजित की गई थी? ऑस्ट्रेलिया में की गई थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया में। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना का कार्यान्वयन कौन सा मंत्रालय करता है? तो श्रम और रोजगार मंत्रालय जो है इसका कार्यान्वयन करता है इस योजना का, जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कौन सा करता है? तो इसका कार्यान्वयन किया जाता है आपका श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा। हंड्रेड परसेंट आपसे एग्जाम में यह पूछा जाने वाला प्रश्न है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा। हाल ही में कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए कॉप फिफ्टीन सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसकी जो मेजबानी है किस देश के द्वारा की गई थी? तो कनाडा के द्वारा की गई थी। इसके बारे में आपको याद रखना है, कनाडा आपका राइट आंसर हो जाएगा। कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए पार्टियों के पंद्रहवें सम्मेलन की जो मेजबानी है आपकी की गई कनाडा के द्वारा। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। एक आपका कॉप फिफ्टीन ऑल था, कॉप फिफ्टीन आपका U N C C D वाला, वह कहाँ पे हुआ था? तो आइवरी कोस्ट में हुआ था। अबिडजान जो है, अबिडजान का जो शहर आइवरी कोस्ट वहीं पे हुआ था।
तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो कॉप फिफ्टीन दोनों आपको याद रखना है। अगर कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पूछे कॉप फिफ्टीन का तो आपका कनाडा हो जाएगा। अगर U N C D U N C C D वाला कॉप फिफ्टीन पूछे तो आपका अबिरजान राइट आंसर हो जाएगा, आइवरी कोस्ट राइट आंसर हो जाएगा। आइवरी कोस्ट में इसका आयोजन किया गया था U N C C D COP fifteen का, दोनों आपको याद रखना है। और हाल ही में किस बैंक ने भारत में आय असमानता पर इको रैप रिपोर्ट प्रकाशित की थी? तो इको रैप रिपोर्ट को प्रकाशित किया गया था भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आय असमानता पर आधारित यह रिपोर्ट थी जिसको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में डॉक्टर वी कृष्णमूर्ति का निधन हो गया, तो इन्हें किस लिए जाना जाता था? तो वी कृष्णमूर्ति को किस लिए हम जानते थे? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो वी कृष्णमूर्ति को कहा जाता था father of Indian PSU, जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, father of Indian PSU के नाम से, मतलब पीएसयू भी, पीएसयू भी इनको कहा जाता था आपके डॉक्टर वी कृष्णमूर्ति को, जिनका हाल ही में निधन हो गया। हाल ही में किस संस्थान के द्वारा India boom, booming gig and platform economy शीर्षक से एक रिपोर्ट को लॉन्च किया गया नीति आयोग के द्वारा? तो आप याद कर लीजिएगा, India's booming gig and platform economy इस शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई नीति आयोग के द्वारा। India state support programme for road safety के लिए विश्व बैंक कितना लोन दे रहा है? तो विश्व बैंक जो है इसके लिए कितना लोन दे रहा है? तो ढाई सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर का जो लोन है विश्व बैंक के द्वारा दिया जा रहा है इस प्रोग्राम के लिए, इस कार्यक्रम के लिए, जिसका नाम है India state support programme for road safety. और इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया है मोहम्मद जलूद को, जो कि इराक के रहने वाले हैं Mohammad Jaloud. Global skills report 2022 में भारत का स्थान अड़सठवां है और स्विट्जरलैंड इसमें जो है ग्लोबल स्किल रिपोर्ट में पहले स्थान पे है स्विट्जरलैंड। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश मतलब भारत का स्थान क्या है? तो अड़सठवां है इस रिपोर्ट में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, अगला प्रश्न आपके सामने है, और हाल ही में international tennis hall of fame और इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के द्वारा गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड के लिए 2021 प्राप्तकर्ता के रूप में किसे नामित किया गया? तो किसे नामित किया गया है? तो विजय अमृतराज को नामित किया गया, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बनाए गए नितिन गुप्ता बनाए गए हैं। और 2022 यूएन ओशन समिट का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो पुर्तगाल में किया गया, इंपॉर्टेंट है। और 2022 यूएन ओशन समिट का आयोजन किया, कॉन्फ्रेंस यहाँ पे होगा, समिट की जगह आप कॉन्फ्रेंस कर लीजिए। तो 2022 के यूनाइटेड नेशन ओशन कॉन्फ्रेंस का जो आयोजन किया गया आपका पुर्तगाल में, इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा वन ओशन समिट का जो आयोजन वो किया गया था आपका फ्रांस में, तो दोनों आपको याद रखना है। हाल ही में region specific red list of bird वाला पहला राज्य कौन बना है? तो केरल जो है पहला राज्य बना है region specific red list of birds वाला पहला राज्य, तो केरल आपका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। और जुल जनाह ठोस ईंधन रॉकेट किस देश का है? तो यह आपका ईरान का रॉकेट है, इसके बारे में आपको याद रखना है, ईरान का। और मीनार पक्षी गांव कहाँ पर स्थित है? तो आपका उदयपुर में स्थित है मीनार पक्षी गांव, इसके बारे में आपको याद रखना है। इसको जो है वेटलैंड घोषित करने की बात की जा रही है, तो यह उदयपुर में है। और किस राज्य सरकार के द्वारा single use plastic buy back scheme शुरू की गई थी? तो हिमाचल प्रदेश के द्वारा शुरू की गई थी। यूरोपियन यूनियन के द्वारा किस वर्ष तक कीटनाशकों के उपयोग को आधा कर दिया जाएगा? तो 2030 तक आधा कर दिया जाएगा। रो वर्सेस वेड किस के, केस किस देश से संबंधित है? तो यूएसए से संबंधित आपका है रो वर्सेस वेड केस। यह न्यूज में क्यों था? क्योंकि हाल ही में एबॉर्शन गर्भपात से जुड़ा कानून में हाल ही में परिवर्तन किया गया है, तो गर्भपात से रिलेटेड यह आपका केस था जो कि यूएस यूएसए का है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। रॉ के नए प्रमुख बनाए गए हैं सामंत कुमार गोयल, इनके बारे में आपको याद रखना है। और 2022 का रणजी ट्रॉफी मैच किसने जीता है? तो मुंबई को हराकर मध्य प्रदेश ने जो है रणजी ट्रॉफी मैच जीता, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश ने पहला रणजी ट्रॉफी खिताब अपने नाम किया, पहला या इसका रणजी ट्रॉफी खिताब है और मध्य प्रदेश का, इसके बारे में आपको याद रखना है, मुंबई को हराकर। हाल ही में ब्लिंकिट कंपनी को किसने खरीदा है? तो जोमेटो ने खरीदा है, ब्लिंकिट कंपनी को जोमेटो ने खरीदा है। और एशियन ट्रैक चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय साइकिलिस्ट कौन है? तो रोनाल्डो सिंह, जो कि मणिपुर के रहने वाले हैं, ये एशियन ट्रैक चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय साइकिलिस्ट बन गए हैं। तो रोनाल्डो सिंह आपका राइट आंसर हो जाएगा, मणिपुर के रहने वाले हैं। नीति आयोग के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं आपके सीईओ, यहाँ पे लिख लीजिए आप, नीति आयोग के नए सीईओ बनाए गए हैं परमेश्वरन अय्यर, और इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं आपके उपाध्यक्ष, सॉरी उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं, और इसके अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो नीति आयोग के अध्यक्ष पीएम मोदी हैं, उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं और सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर। हाल ही में विश्व बैंक ने मिशन कर्मयोगी के लिए कितना ऋण दिया है? तो सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है। और अम्बुबाची मेला किस राज्य में लगता है? तो अम्बुबाची मेला आपका असम के कामाख्या मंदिर में लगता है, आप याद कर लीजिएगा, असम के कामाख्या मंदिर में अम्बुबाची मेला लगता है। कौन सा महिला महीना जो है L G B T Q pride month के रूप में मनाया जाता है? तो जून का महीना मनाया जाता है। जल विद्युत ऊर्जा और सौर विद्युत ऊर्जा से चलने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बना है, आपका दिल्ली हवाई अड्डा बना है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक बनाए गए हैं आपके दिनकर गुप्ता, इनके बारे में आपको याद रखना है दिनकर गुप्ता।
स्वदेशी सोलर कुक टॉप जिसका नाम सूर्य नूतन है, किसने बनाया है? तो यह पूरी तरह से स्वदेशी सोलर कुक टॉप है जिसका नाम सूर्य नूतन है। यह बनाया गया है किसके द्वारा? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा इसको बनाया गया है तथा हाल ही में इसका पेटेंट भी करवा लिया गया इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा। तो इसका नाम आपका है सूर्य नूतन, इस सोलर कुक टॉप का नाम है जो बनाया गया है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा। और किस केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा की मेजबानी की गई? तो लद्दाख के द्वारा जो है यह मेजबानी की गई आपकी छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा की। और गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस जो सिटी है जिसको हम गिफ्ट सिटी के नाम से जानते हैं, इस, इसमें इंडिया क्षेत्रीय कार्यालय के महानिदेशक जो है के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे एनडीबी आप कर लीजिए, एनडीबी एनडीबी ने अपना एक क्षेत्रीय कार्यालय खोला है आपके गुजरात के गिफ्ट सिटी में। एनडीबी को हम बोलते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक। तो एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा इसका पहला क्षेत्रीय कार्यालय खोला गया है गिफ्ट सिटी में, जो कि आपका गुजरात में, इसको हम बोलते हैं Gujarat international finance tech city. इसका नाम थोड़ा सा छूट गया है। तो गिफ्ट सिटी में इसका पहला क्षेत्रीय कार्यालय खोला गया है न्यू डेवलपमेंट बैंक का। तो इस कार्यालय के महानिदेशक आपके बनाए गए हैं डॉक्टर डी जे पांडियान। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर डी जे पांडियान जो है NDB national development bank India क्षेत्रीय कार्यालय के महानिदेशक बनाए गए हैं आपके डीजे पांडियान। तथा एनडीबी ने इंडिया में अपना क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ पर खोला है? तो गिफ्ट सिटी गुजरात में, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के द्वारा किस देश में तेल की खोज की गई थी? तो कोलंबिया में जो है तेल की खोज की गई थी, इंपॉर्टेंट है। मो बस सेवा कहाँ की मो सेवा है? तो यह गुजरात की जो है सेवा आपकी है मो बस सेवा, इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वेटिकन सिटी के पोप फ्रांसिस पोप फ्रांसिस को पट्टा चित्र पेंटिंग भेंट की है? तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री जो हैं इन्हीं के द्वारा जो है वेटिकन सिटी में पोप फ्रांसिस को पट्टा चित्रा पेंटिंग भेंट की गई थी। तो ऑप्शन और राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? उड़ीसा। हाल ही में राष्ट्रपति के द्वारा जनरल मनोज पांडे को कौन सा पदक दिया दिया गया था? तो जनरल मनोज पांडे को जो है आपका कौन सा पदक दिया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा पूछा जा सकता है। तो परम विशिष्ट पदक आप याद कर लीजिएगा, परम विशिष्ट जो पदक है यह मनोज पांडे को दिया गया था, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और भारत का पहला विलेज ऑफ हनी मतलब विलेज ऑफ हनी गांव किस राज्य में बना है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो भारत का पहला जो विलेज ऑफ हनी गांव है यह कहाँ पर बना है? तो यह आपका बना है, आप याद कर लीजिएगा, तो महाराष्ट्र में एक मघर गांव है, यही जो है आपका विलेज ऑफ हनी गांव बना है भारत का पहला। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, महाराष्ट्र का मंघर गांव जो है यह पहला विलेज ऑफ हनी गांव बना है। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, हाल ही में एशिया के जो है एशिया के सबसे बड़े बौद्ध थीम पार्क बुद्धावनम कहाँ पर बनाया गया है? तो बुद्धावनम आपका बनाया गया है तेलंगाना में। इसके बारे में आपको याद रखना है, तेलंगाना में आपका बुद्धावनम बनाया गया जो कि एशिया का सबसे बड़ा बौद्ध थीम पार्क है। हाल ही में देश का पहला ग्रामीण आदिवासी तकनीक प्रशिक्षण की शुरुआत कहाँ पर की गई है? तो मध्य प्रदेश में जो है इसकी शुरुआत की गई है, इसके बारे में आपको याद रखना है। और देश का पहला ग्रामीण आदिवासी तकनीकी प्रशिक्षण शुरू किया गया आपका मध्य प्रदेश में। और हाल ही में इसरो के द्वारा किस देश के लिए H S two hundred solid rocket booster का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? तो गगनयान मिशन के लिए जो है इस सॉलिड रॉकेट बूस्टर का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, जिसका नाम है एच एस टू हंड्रेड। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है। और इसरो के द्वारा जो है यह जो है बूस्टर सफलतापूर्वक परीक्षित इसका जो है परीक्षण किया गया था इसरो के द्वारा। और हाल ही में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा किस योजना में तकनीकी सहायता प्राप्त करने के लिए यूएनडीपी से समझौता किया गया है? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में तकनीकी सहायता प्राप्त करने के लिए जो है यूएनडीपी से हाल ही में समझौता किया गया है किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा। और हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में रूस के स्थान पर कौन सा देश सम्मिलित हुआ है? तो चेक गणराज्य सम्मिलित हुआ है, आपको पता होगा। और संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से हाल ही में रूस को बेदखल कर दिया गया था, तो उसके स्थान पर कौन सा देश आएगा? तो आपका चेक रिपब्लिक आएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा breed wise report breed breed wise report of livestock and poultry को जारी किया गया था? तो इसको जारी किया गया था पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, breed wise report of livestock and poultry इसको जारी किया गया था पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री वर्तमान में मानिक शाह हैं। हाल ही में थॉमस कप किसने जीता है? तो थॉमस कप को जीता हाल ही में और भारत ने जीता इंडोनेशिया को फाइनल में हराकर, तथा भारत का यह पहला थॉमस कप था। तो इसके बारे में हमें आपको याद रखना है, भारत का पहला थॉमस कप था यह, और जिसको मतलब इंडोनेशिया को हराकर भारत ने जीता। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। चलिए बताइए कि थॉमस कप का संबंध किस खेल से है, इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। हाल ही में डेफ ओलंपिक 2022 में श्रेया सिंगला ने कौन सा पदक जीता? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपको पता होगा ब्राजील में 2022 के डेफ ओलंपिक्स का आयोजन किया गया था, तो इस डेफ ओलंपिक्स 2022 में श्रेया सिंगला ने कौन सा पदक जीता था? तो गोल्ड मेडल यानी कि स्वर्ण पदक जीता गया था श्रेया सिंगला के द्वारा, बैडमिंटन में जीता गया था और ब्राजील में जो है डेफ ओलंपिक्स का आयोजन किया गया था। इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में, तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसे याद कर लीजिएगा। तथा ये जो आपके डेफ ओलंपिक खेल हुए थे इनमें सबसे ज़्यादा पदक किसने जीता था? तो यूक्रेन ने जो है इसमें सबसे ज़्यादा पदक जीता था, जिसके बारे में आपको याद रखना है।
इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और हैदराबाद में नेशनल साइबर फॉरेंसिक लेबोरेटरी का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो हैदराबाद में नेशनल साइबर और फॉरेंसिक लेबोरेटरी का जो आयोजन है आपका किया गया किसके द्वारा? तो हमारे केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री जो हैं अमित शाह के द्वारा किया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। नेशनल साइबर फॉरेंसिक लेबोरेटरी की यहाँ पे बात हो रही है अमित शाह के द्वारा हैदराबाद में। मैकोलिन कन्वेंशन का संबंध आपका है मैनिपुलेशन ऑफ स्पोर्ट्स कंपटीशन से संबंधित आपका था यह मैकोलिन कन्वेंशन, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में पोप फ्रांसिस और वेटिकन सिटी के जो पोप फ्रांसिस हैं इनके द्वारा किस भारतीय को संत घोषित किया गया तथा ये संत घोषित होने वाले पहले भारत आम आ, आम भारतीय बन गए हैं, तो इनका नाम है देवा सहायम पिल्लई। इनको जो है हाल ही में संत घोषित किया गया था किसके द्वारा? तो वेटिकन सिटी के जो पोप फ्रांसिस हैं इनके द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ के द्वारा लॉन्च किया गया किए गए भारतीय नौसेना के दो स्वदेशी युद्धपोत का क्या नाम है? तो ये दो स्वदेशी युद्धपोत है आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। नासा के द्वारा लॉन्च किया गया मिशन इंडूरेंस मिशन का संबंध किससे है? तो एंडूरेंस मिशन का जो संबंध है आपका धरती से है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। धरती से संबंधित यह मिशन है जो आपके नासा के द्वारा लॉन्च किया गया। उबर कप 2022 जीता दक्षिण कोरिया ने, आप याद कर लीजिएगा 2022 का जो उबर कप है यह दक्षिण कोरिया के द्वारा जीता गया। और एलिजाबेथ बॉर्न किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो फ्रांस के ये प्रधानमंत्री हैं एलिजाबेथ बॉर्न। केंद्र सरकार के द्वारा one nation one ration card योजना को किसके साथ जोड़ा जा रहा है? तो one nation one ration card योजना को जोड़ा जा रहा है ई श्रम पोर्टल के साथ। आप याद कर लीजिएगा, ई श्रम पोर्टल के साथ जो है one nation one ration card योजना को एकीकृत किया जा रहा है। और मालवी मिशन किससे संबंधित है? तो फैकल्टी डेवलपमेंट इन इंस्टीट्यूशन से संबंधित है आपका मालवी मिशन। और हाल ही में भा, किस भारतीय को हाल ही में US National Academy of Science के लिए चुना गया है? तो डॉक्टर कमल बावा को जो है US National Academy of Sciences के लिए चुना गया। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, डॉक्टर कमल बावा आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस उद्योगपति को महारानी commander of the order of the British Empire दिया गया है? तो इनका नाम है, ये उद्योगपति आपके हैं अजय पिरामल। इन्हीं को जो है महारानी के द्वारा commander of the order of the British Empire यानी कि सी बी ई दिया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, commander of the British Empire यह दिया गया किसको? तो यह दिया गया आपके अजय पिरामल को। हाल ही में किस भारतीय राज्य में पक्षियों की प्रजातियों की संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई है? तो उत्तराखंड में जो है पक्षियों की प्रजातियों की जो संख्या है वो सबसे ज़्यादा दर्ज की गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और पहली बार हिमालयन बर्ड बर्ड काउंट किया गया था, जिसके अंतर्गत यह रिपोर्ट आई थी। इस रिपोर्ट में उत्तराखंड में पक्षियों की प्रजातियों की जो संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई, इसके बारे में आप याद रखिएगा। और हाल ही में किस राज्य में, किस राज्य ने बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर चैंपियनशिप 2022 को जीता है? तो इस राज्य का नाम है उड़ीसा। उड़ीसा के द्वारा बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप को जीता गया, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, उड़ीसा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। लोक मिलनी योजना किस राज्य की है? तो यह पंजाब की योजना है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है पंजाब की। और भारत का बावनवां टाइगर रिजर्व रामगढ़ विषधारी किस राज्य में है? तो यह राजस्थान में आपको मिलेगा रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, रामगढ़ विषधारी जो टाइगर रिजर्व है आपको मिलेगा राजस्थान में। यह देश का बारह बावनवां टाइगर रिजर्व है। हाल ही में किस देश में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर एक सड़क का उद्घाटन किया गया है? तो जमैका में उद्घाटन किया गया है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो एस एस मुंद्रा जो है बनाए गए हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के वर्तमान में अध्यक्ष एस एस मुंद्रा। किसकी अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद का गठन किया गया? तो सुरेश भाई कोटक की अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद का गठन किया गया है। किसके अध्यक्षता में? तो सुरेश भाई कोटक की अध्यक्षता में। और दो सीटों वाला फ्लाइंग ट्रेनर विमान जो हंसा एनजी है, और इसको किसके द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है? तो ये नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी यानी कि एन ए एल के द्वारा जो है इसको डिजाइन और विकसित किया गया है हंसा एनजी, जो कि आपका दो सीटों वाला फ्लाइंग ट्रेनर विमान है। पेट्रोल में 20% इथेनॉल मिलाने का लक्ष्य कब तक रखा गया? तो पहले यह 2030 था, अभी इसको कब दिया गया है? 2025। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, आप याद कर लीजिएगा, international shooting sports federation junior world cup में मिश्रित टीम पिस्टल स्पर्धा में किन दो भारतीय निशाने निशानेबाजों ने स्वर्ण पदक जीता? तो ईशा सिंह और सौरभ सिंह ने जो है स्वर्ण पदक जीता था। इसके बारे में ये हमारे भारतीय निशानेबाज हैं। किस देश में आयोजित IBA world woman boxing championship में निखत जरीन ने जो है स्वर्ण पदक जीता? ये हमारे भारतीय मुक्केबाज है निखत जरीन। इन्होंने आईबीए की जो वर्ल्ड वुमन बॉक्सिंग चैंपियनशिप थी जो इंस्टाबुल इस्तांबुल में आयोजित की गई थी, इसमें इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीता। तो इनका नाम है निखत जरीन। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इस्तांबुल में इसका आयोजन किया गया था। हाल ही में अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ने कितने वर्ष पूरे किए हैं? तो टोटल इन्होंने सात वर्ष पूरे कर लिए हैं। इनकी जो शुरुआत है, इन तीनों योजनाओं को शुरू किया गया था 9 मई 2015 को। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना। इसके बाद हाल ही में लुइस विट्टो की पहली पहला भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था दीपिका पादुकोण को, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। एक यह एक विदेशी कंपनी है और लुइस विट्टो, जिसकी पहली ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई आपकी आपकी दीपिका पादुकोण। यह एक लग्जरी ब्रांड है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। लुइस विट्टोन की जो पहली भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई थी दीपिका पादुकोण, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.